नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर खोज खबर कार्यक्रम। मोदी जी, एक बात बहुत साफ है, आप हो या आपकी सरकार हो, आपसे ज्यादा किसे पता है कि भारतीय लोकतंत्र पर संकट कितना गहरा है, कितना बड़ा है। इसके लिए बेवजह राहुल गांधी को निशाना बनाने और सदन का पूरा सत्र उनके नाम पर स्वाहा करने की जरूरत क्या है आपको? आखिर आप तो खुद जानते हैं कि किस तरह से इतना अकूत बहुमत आपके पास है, इस तरह से सारी एजेंसियां आपके इशारों पर नाच रही हैं और किस तरह से सदन के भीतर आपने विपक्ष को म्यूट कर रखा है, साइलेंट कर रखा है। ऐसे में भी अगर आपको निशाना राहुल गांधी को बनाना पड़ रहा है तो मकसद बहुत साफ है कि आप अपने प्रिय उद्योगपति अडानी जी और हिडनबर्ग की रिपोर्ट को छुपाना चाहते हैं और शायद यह सच हम सब जानते हैं। दोस्तों, देश की राजधानी दिल्ली में एक वीडियो आता है जिसमें दिखाई देता है कि किस तरह से कुछ गुंडे एक लड़की को जबरन गाड़ी में बैठा रहे हैं। दिल्ली पुलिस नदारत रहती है, लेकिन यही दिल्ली पुलिस पहुंचती है राहुल गांधी के घर, कांग्रेस नेता राहुल गांधी के घर, और उनसे जानने की कोशिश करती है कि 40 दिन से भी अधिक हो गया कश्मीर में उनके भाषण का हवाला देती है और पूछती है कि आपने अपने भाषण में जिन महिलाओं का जिक्र किया था जिनके साथ यौन हिंसा या छेड़खानी हुई थी, उनका ब्यौरा हमें दीजिए, हम मामला दर्ज करना चाहते हैं। कितनी हैरानी की बात है कि देश में लोकतंत्र है, देश में संविधान है और आप देखिए किस सेलेक्टिव ढंग से विपक्ष को निशाने पे लिया जा रहा है। हम सब जानते हैं देश में इस समय जो बजट सत्र चल रहा है, उस पूरे बजट सत्र में बहुत सोची समझी रणनीति है मोदी सरकार की, तमाम मंत्रियों की, विपक्ष को खामोश करने की, उन्हें ना बोलने देने की और राहुल गांधी के ऊपर लगातार मामला बनाने की। वह भी तब जब हम सब जानते हैं कि कितना अकूत बहुमत मोदी सरकार के पास है। एक के बाद दूसरी विधानसभा में जो चुनाव होने हैं, उनकी जीत को लेकर भी वे पूरी तरह से आश्वस्त हैं, लेकिन फिर भी इसी सदन में वह राहुल गांधी को अपनी सफाई में बोलने के लिए मौका नहीं देना चाहते। वजह क्या? क्या यही लोकतंत्र है मोदी जी? दोस्तों, आखिर बजट सत्र क्या हवाले चढ़ेगा राहुल गांधी के नाम, या अंततः मजबूर होगी मोदी सरकार अपने प्रिय उद्योगपति अडानी पर चर्चा करने के लिए? जेपीसी के गठन पर कोई आगे पहलकदमी होगी कि नहीं?
मोदी अडानी भाई भाई, देश बेचकर अरे मोदी अडानी भाई भाई। अरे भाईगिरी नहीं चलेगी। अरे भ्रष्टाचार नहीं चलेगा।
फिलहाल एक बात बहुत साफ है कि जिस लोकतंत्र की दुहाई मोदी सरकार यहाँ इतना ज़्यादा दे रही है, बार-बार अनेक मंत्री बोल रहे हैं और उन्हें लग रहा है कि विदेश की धरती पर लोकतंत्र पर हमला बोला गया। बड़ी हैरानी होती है कि देश की ज़मीन पर जब लोकतंत्र पर हमला होता है तब मोदी सरकार जागती नहीं। इसकी दो तीन बानगियां, दो तीन एग्जाम्पल हमें लगातार देखने को मिल रहे हैं और सबसे बेशर्म रंग लोकतंत्र का दिखाई दे रहा है महाराष्ट्र से। महाराष्ट्र में और ख़ास तौर से औरंगाबाद को जिस तरह से बेवजह निशाने पे लिया गया है, जिस तरह से हिंदुत्व ब्रिगेड वहाँ उत्पात मचा रही है, देश के लोकतंत्र को तार-तार कर रही है और देश के संविधान की धज्जियां उड़ा रही है। आप देखिए यह वीडियो जहां महिला शौचालय पर उपद्रवी ब्रिगेड खड़ी है और उसे तोड़ रही है क्योंकि उस पर औरंगाबाद लिखा है। साथ ही देखिए यह वीडियो जहां पर भाजपा के मंत्री बैठे हुए हैं और सामने एक ऐसा शख्स जो खुद को पत्रकार कहता है और दंगा करवाता है, किस तरह की असभ्य, अश्लील, अमर्यादित और निश्चित तौर पर अनकॉन्स्टिट्यूशनल भाषा का इस्तेमाल कर रहा है। वह चाहता है कि इस इलाके में दंगा भड़के। आप देखिए वह लगातार कोशिश कर रहा है कि एक गैर मुद्दा मुद्दा बने। यहाँ मैं आपको बताना चाहूँगी कि पिछले चार महीनों में महाराष्ट्र में 50 रैलियां हुई हैं, इसी ब्रिगेड ने की है और उनका मकसद लव जिहाद से लेकर लैंड जिहाद को मुद्दा बनाना है। शायद ये भूल जाते हैं कि महाराष्ट्र में सरकार इन्हीं की है, किस तरह से सरकार बनी वह भी लोकतंत्र का सबसे अच्छा एग्जाम्पल है। लेकिन इस पर चर्चा देश की संसद नहीं करती कि देश के एक हिस्से में जब लोकतंत्र पर इतना सीधा हमला होता है, देश के नागरिकों पर हमला होता है, तब देश की संसद मौन रहती है, तब उसे लोकतंत्र की रत्ती भर परवाह नहीं होती। सिर्फ मामला महाराष्ट्र तक का नहीं, कर्नाटक में चुनाव होने हैं और चुनाव के मद्देनजर जिस तरह से नफरत फैलाई जा रही है, देखिए कर्नाटक के शिवमोगा से आया यह वीडियो। इस वीडियो में साफ दिखाई देता है कि कुछ भगवा डाले गमछे में लड़के पहुंचते हैं, वहां पे महिलाओं का एक प्रोग्राम चल रहा है और वे कहते हैं कि महिलाओं को ये कार्यक्रम करने की इजाज़त नहीं क्योंकि यह भारतीय संस्कृति के खिलाफ है। ये सारी धज्जियां उड़ाई जा रही हैं लोकतंत्र की।
लेकिन मोदी सरकार इस पर खामोश है और सदन के भीतर विपक्ष के नेता राहुल गांधी को मुद्दा बनाकर अपने प्रिय उद्योगपति अडानी जी को मोहलत देना चाहती है। हिडनबर्ग की रिपोर्ट पर राहुल गांधी का नाम चस्पा करना चाहती है। इसी संसद को सुनाने के लिए देश के कोने-कोने से नरेगा मजदूर आए हुए हैं और किसानों ने भी दस्तक दी है दिल्ली में। और उनकी मांग बहुत साफ है कि देश की संसद जब चर्चा कर रही है तमाम और मुद्दों पर, तब देश के मजदूर और किसानों से संबंधित मसलों पर वह चुप क्यों हैं, वहां चर्चा क्यों नहीं हो रही। किसान दोबारा पहुंचे हैं मोदी सरकार से अपील करने के लिए कि आपने जो वादा किया था, जिस आधार पर यह पूरा का पूरा आंदोलन, किसान आंदोलन वापस लिया गया था, वे मांगें अभी तक पूरी नहीं हुई हैं। दोस्तों, एक बार फिर देश का किसान पहुंचा है देश की सत्ता से टकराने के लिए देश की राजधानी दिल्ली, और इस बार वह फिर याद दिलाना चाहता है मोदी सरकार को कि देश के किसानों से उसने जो वादा किया था, न्यूनतम समर्थन मूल्य का वादा किया था, बाकी और अनगिनत वादे जो किए थे जिन्हें उसने पूरी तरह से भुला दिया है, वह याद रखे। याद रखना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि देश का किसान लगातार गांव देहात से मांग उठा रहा है, लगातार हमारे पास खबरें आ रही हैं, वीडियोस आ रहे हैं जो दिखा रहे हैं कि किस तरह से कभी प्याज उगाने वाला किसान, कभी लहसुन उगाने वाला किसान, कभी खेती के अनगिनत चीज़ें पैदा करने वाला किसान अपनी फसल को बर्बाद करता है। क्यों? क्योंकि उसे मूल्य नहीं मिलता। आज रामलीला मैदान से किसानों ने जो हुंकार भरी है वह बहुत साफ है कि मोदी सरकार, आप यह ना समझिए कि हम वापस गांव चले गए हैं, हम दोबारा आ सकते हैं। और जिस तरह से देश के मनरेगा मजदूरों ने मोर्चा खोला है, उसी के साथ-साथ देश के किसानों का दिल्ली पहुंचना साफ दिखा रहा है, समझा रहा है कि लोकतंत्र को बचाने के लिए कौन सी ताकतें हैं जो तैनात हैं, लामबंद हो रही हैं और बहुत तेजी से मोदी सरकार से अपने हक की मांग कर रही हैं। Khoj Khabar कार्यक्रम का ये सेगमेंट जंतर मंतर से, यहाँ पर बहुत ही अहम धरना चल रहा है। यह धरना है लोकतंत्र को बचाने के लिए मनरेगा मजदूरों के द्वारा चलाया गया धरना। 25 दिनों से देश के अलग-अलग कोनों से आए मजदूर यहाँ पर बैठे हैं और सिर्फ एक मांग कर रहे हैं। वे मोदी सरकार से कह रहे हैं, मोदी जी आप देश के मजदूरों पर भरोसा कीजिए, हम चोरी नहीं करते, चोरी बड़े-बड़े उद्योगपति करते हैं जिन्हें आप बचाते हैं। आप हमसे चाह रहे हैं कि हम गांव देहात में दूर दराज इलाकों में बैठे हैं और हम सुबह और शाम दो बार जो आपने नया ऐप बनाया है N M M S app, उसमें अपने को जियो टैग करें। अरे मोदी जी, आप सिर्फ 200-300 रुपए देते हैं मनरेगा मजदूर को, जिसमें उनका गुजारा नहीं होता, वह भी 100 दिन की गारंटी है। और जो तथ्य है वो बता रहे हैं कि देश में करीब 15 से 16 करोड़ मनरेगा मजदूर लगातार अपने वेतन को नहीं पा रहे, मजदूरी कर ले रहे हैं, दो-दो साल का बकाया है। मोदी जी, यह लोकतंत्र के लिए खतरा है।
मेरा नाम ऐसे अमिंता हुआ, अमिंता देवी उरांव हैं हम। और <clears throat> मेरा यही दिक्कत है कि हम लोग गरीब हैं, हम लोग के यहाँ ऐसे बहुत कोई लोग हैं कि काम करते हैं पर उन लोगों के लिए समय पर काम नहीं मिलता है, समय पर भुगतान भी नहीं होता है। और फिर हम लोग को जंग अथी जंगली जगह है इसे पहाड़ी क्षेत्र कि उसमें ये होता है कि अभी जो सरकार ने ऑनलाइन सिस्टम बना दी है, हम लोग के हाज़िरी नहीं बन पाता है, उस पर भी दिक्कत होता है। और काम जब हम लोग करते हैं तो हम लोग को भुगतान क्यों नहीं होता है समय पर। और फिर है कि काम भी हम लोग मांग करते हैं तो वो भी कभी महीना पंद्रह दिन के अंदर में तो काम मिलता है कहते हैं, पर पंद्रह दिन के अंदर में काम नहीं मिलता है। और कभी तो महीना कभी डेढ़ महीना ऐसे ठेकाता है। और पैसा भी वही सिस्टम होता है समय पर हम लोग के पैसा नहीं मिलेगा समय में तो हम लोग कैसे रोजी रोटी चलाएँगे। और भुगतान भी ऐसे होता है कि अभी चल रहा है दो सौ सैंतीस, दो सौ सैंतीस में हम लोग का पेट चलने वाला नहीं है, हम लोग गरीब हैं।
और उस पे आलम ये आपकी सरकार का कि यहाँ जंतर मंतर पे धरना चल रहा है, देश की संसद से कुछ ही किलोमीटर दूर, और देश के मंत्री कहते हैं कि उन्हें पता नहीं कि मनरेगा मजदूर यहाँ आए हुए हैं।
मैं लातेहार जिला से आई हूँ। मेरा नाम है कृपा खाखा। मैं मेठ का काम करती हूँ, पर अभी एन एम एम एस में मुझे बहुत कठिनाई हो रही है। ना हमारे पास मोबाइल रहती है, ना बिजली रहती है, ना नेटवर्क रहती है। हम काम करेंगे तो कैसे करेंगे? जिसके पास मोबाइल है वो तो करती है, पर एक टाइम का काम होता है एम एम एस का, और दूसरी बेला हाजिरी नहीं चढ़ती है। तो उसमें हमारे पब्लिक को, हमारे मजदूर को पैसा नहीं मिलती है, क्योंकि दोनों टाइम का हाजिरी ऑनलाइन से होना है ना तो ऑनलाइन होने नहीं सकती है।
लोकतंत्र पे खतरे की बात जब राहुल गांधी उठाते हैं, जब विदेश में भाषण देते हैं, तब देश की संसद में हंगामा होता है। लेकिन जब मजदूर बहुत शांतिपूर्ण ढंग से यहाँ बैठे हैं, तब आपकी सरकार न सुनने आती है, न ही उसे लोकतंत्र पे खतरा दिखाई देता है। ऐसा क्यों है मोदी जी? दोस्तों, हम बार बार मोदी जी की तरह या उनके मंत्रियों की तरह लोकतंत्र की दुहाई दे रहे हैं। हमारी दुहाई और उनकी दुहाई में फर्क है और यह फर्क ही सबसे बुनियादी फर्क है जिसे समझना जरूरी है, क्योंकि हम सब जानते हैं कि देश के संसद के भीतर और बाहर जो माहौल चल रहा है, चाहे वो नरेगा मजदूर हो, किसान हो या अल्पसंख्यक समाज हो, वे सब लगातार मांग कर रहे हैं कि देश का कॉन्स्टिट्यूशन उन्हें जो अधिकार देता है, जीने का अधिकार जो देता है, सम्मान से रोटी कमाने का जो अधिकार देता है, उस पर हमला हो रहा है और उद्योगपतियों के पक्ष में माहौल बनाया जा रहा है। एक से बाद एक फ्रॉड हो रहे हैं, लेकिन उन पर चर्चा के बजाय चर्चा गैर जरूरी मसलों पर हो रही है और इसकी बहुत ठोस वजह है। इस ठोस वजह पर हमारी और आपकी पैनी निगाह बनी रखनी जरूरी है। सत्ता की जो केंद्र हमारे आसपास हैं, इन पर हमारी और आपकी सतर्क निगाह ही, हर भारतीय की निगाह ही उसे बचाएगी, लोकतंत्र को और देश को भी। शुक्रिया।